नमस्कार, दिल्ली तक में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं पंडित प्रवीण मिश्रा। आज बात करेंगे दिल्ली की, दिल्ली वालों की। क्या कहते हैं दिल्ली के सितारे? यदि आप दिल्ली में रहते हैं तो आपके लिए ये प्रोग्राम बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि बहुत ही कम समय में हम आपको बताएंगे कि आपके सितारे आपके लिए क्या संकेत दे रहे हैं। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं कि मेष राशि वालों के लिए सितारे क्या संकेत कर रहे हैं। तो भैया देखिए, यदि आप दिल्ली में रह रहे हैं और आपकी मेष राशि है तो आपके लिए यात्रा के योग बन रहे हैं। यात्रा से आपको विशेष रूप से फायदा होगा। तो यदि आप टूर पर जाना चाहते हैं तो समय अनुकूल है, आप जा सकते हैं। और हाँ, मित्रों से आपको मदद मिलेगी, दोस्त आगे बढ़ कर के आपकी हेल्प कर सकते हैं। तो आप मित्रों के सहयोग से आप अपने काम को पूरा कर सकते हैं। अब बारी आ गई है वृष राशि वालों की। तो दिल्ली के सितारों में आइए जानते हैं कि वृष राशि वालों के लिए दिल्ली के सितारे क्या संकेत दे रहे हैं। तो देखिए, दिल्ली के सितारे खासकर जो वृष राशि के लोग हैं उनके लिए संकेत ये हैं सितारों के कि आप यदि कोई दवाई खा रहे हैं तो समय पर लेते रहिए। रोग को लेकर के, बीमारी को लेकर के बहुत अलर्ट रहने की आवश्यकता है, क्योंकि रोग आपको परेशान कर सकते हैं। और हाँ, जो भी काम कर रहे हैं समय पर पूरा करने का प्रयास करिए तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। दिल्ली के सितारों में बारी आ गई है अब मिथुन राशि वालों की। मिथुन राशि वालों के लिए सलाह ये है, सितारे आपके लिए संकेत दे रहे हैं कि वाणी में विशेष रूप से नियंत्रण रखें। किससे क्या बोलना है, कब बोलना है, इस बात का विशेष रूप से ख्याल रखिए। जितना कम बोलेंगे उतना अच्छा आपके लिए रहेगा। दिल्ली के सितारों में बारी आ गई है अब कर्क राशि वालों की। कर्क राशि वालों के लिए समय बहुत अनुकूल है, आपको उन्नति के अवसर मिलेंगे। इस अवसर का फायदा उठाइए, ये आपके लिए गोल्डन टाइम चल रहा है। दिल्ली के सितारों में बारी आ गई अब सिंह राशि वालों की। सिंह राशि वालों के लिए सितारे संकेत कर रहे हैं कि ये आगे बढ़ने का समय है, मेहनत करने का समय है। यदि आप कोई नया काम शुरू करना चाहते हैं, नई योजना पर वर्क करना चाहते हैं तो ये बहुत इंपॉर्टेंट समय है। डिसीजन लीजिए, आगे बढ़िए। दिल्ली के सितारों में बात करते हैं अब कन्या राशि वालों की। कन्या राशि वालों के लिए ये समय ऐसा है कि आप अपने मान सम्मान को लेकर के बहुत अलर्ट रहिए। आपका व्यवहार, आपका कार्य आपके मान सम्मान पर असर ना डाले, इस बात का हमेशा मन में ख्याल रखिए। और हाँ, ये समय लाभ के योग बना रहा है, यानी धन लाभ आपको होगा। दिल्ली के सितारों में बारी आ गई अब तुला राशि वालों की। तुला राशि वालों को अपने कार्य में, यदि आप जॉब करते हैं तो अपने कार्य में अपने एनर्जी लेवल को और बढ़ाना होगा तो आपको सफलता मिलेगी। यदि आप बिजनेस करते हैं तो सावधान रहिए, कोई साझेदार, कोई पार्टनर आपको अचानक धोखा दे सकता है।
दिल्ली के सितारों में अब बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों की। वृश्चिक राशि वालों के लिए सलाह ये है कि देखिए, आपकी राशि का स्वामी मंगल इस समय ये संकेत कर रहा है कि आप जो भी फैसले करें, खासकर जो मैनेजरियल डिसीजन है, वो बहुत सोच समझ करके लें तो आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा। और हाँ, अपने परिवार वालों को थोड़ा और समय दीजिए, परिवार के साथ वक्त बिताइए, उनकी बातों को समझें, उनकी समस्याओं को सुलझाने का प्रयास करिए। दिल्ली के सितारों में बारी आ गई अब धनु राशि वालों की। धनु राशि वालों के लिए ये है कि जो आपके सामने चैलेंजेस हैं, जो चुनौतियां हैं, उनका डट करके मुकाबला करिए, आपको सफलता मिलेगी, आपके काम बनेंगे। दिल्ली के सितारों में बारी आ गई अब मकर राशि वालों की। मकर राशि वालों के लिए सलाह ये है कि यदि आप बिजनेस करते हैं तो पार्टनरशिप में किसी के साथ बिजनेस ना करें, आपको नुकसान हो सकता है। और हाँ, अपने लेन देन करते समय, बिजनेस डील करते समय बहुत अलर्ट रहिए। जो लोग जॉब कर रहे हैं उनके लिए सलाह यह है कि अपने बॉस से बिल्कुल ना उलझें, नहीं तो आपकी टेंशन बढ़ सकती है। दिल्ली के सितारों में बारी आ गई अब कुंभ राशि वालों की। कुंभ राशि वालों के लिए सलाह यह है कि कुंभ राशि वाले जो भी कार्य करना चाहते हैं आप समय पर पूरे करने की कोशिश करिए, आपके लिए अनुकूल समय है, धन लाभ के योग बन रहे हैं। दिल्ली के सितारों में बारी आ गई अब मीन राशि वालों की। मीन राशि वालों के लिए सलाह यह है कि ये धैर्य रखने का समय है, धैर्य रख के काम करते रहिए, खूब मेहनत करिए, अच्छा समय आपका इंतजार कर रहा है। तो दिल्ली तक में आप देख रहे हैं दिल्ली के सितारे। आप दिल्ली तक को सब्सक्राइब करना ना भूलें और जो बेल लगी हुई है बेल को जरूर बजाइए, क्योंकि उससे नोटिफिकेशन आपको मिलेगा और पता लगेगा कि कब आने वाले हैं दिल्ली के सितारे। तो दिल्ली के सितारों में मुझे प्रवीण मिश्रा को दीजिए इजाज़त। आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।